diammonium phosphate, जिसको बाजार में DAP के नाम से जाना जाता है। DAP का उपयोग खेतों में क्यों किया जाता है, इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे। और DAP के संगठन क्या है, DAP के गुण क्या है, और DAP को जब मृदा में डाला जाता है तो ये मृदा के साथ किस प्रकार से क्रिया करता है और ये फसलों को किस प्रकार से प्रभावित करता है। तो चलो शुरू करते हैं। diammonium phosphate, जिसका दूसरा नाम होता है DAP, क्योंकि diammonium phosphate को आम भाषा में DAP उर्वरक कहते हैं। इसे फास्फोरिक अम्ल की अमोनिया के साथ क्रिया करके बनाया जाता है। इसे कैसे बनाया गया है? इसे फास्फोरिक अम्ल की और अमोनियम की अभिक्रिया करवा के बनाया गया है। इसमें पहले तो क्या बनता है, मोनो अमोनियम फास्फेट बनता है और पीएच मान आठ पॉइंट पाँच पॉइंट आठ से छः पॉइंट जीरो के बीच होता है। तो इसे अमोनीकरण की क्रिया के आगो आगे बढ़ाकर DAP प्राप्त किया जाता है। सबसे पहले इसको बनाने के लिए क्या करते हैं, हम फास्फोरिक अम्ल और अमोनियम की क्रिया कराते हैं, जिससे क्या बनता है, जिससे मोनो अमोनियम फास्फेट बनता है। इसका पीएच मान कितना होता है, 5.8 से 6.0, यानी ये अम्लीय प्रकृति का होता है। तो उस दौरान इसमें अमोनीकरण की क्रिया करवाई जाती है। अमोनीकरण की क्रिया करवाने के बाद अगला जो उत्पाद बनता है वो बनता है DAP या diammonium phosphate. वर्तमान में फास्फोरस युक्त उर्वरक में किसानों इसका अधिक उपयोग कर रही है, क्योंकि वर्तमान कंडीशन में DAP का उपयोग किसान लोग बहुत अत्यधिक मात्रा में कर रहे हैं। कारण इसका ये है कि इसमें फास्फोरस के साथ नाइट्रोजन भी पाई जाती है, यानी यह एक ऐसा उर्वरक है जिसमें नाइट्रोजन व फास्फोरस दोनों उर्वरक मिल जाते हैं पौधों को। और इस उर्वरक का रासायनिक जो सूत्र है वो है N H four whole two H P O four, इसका सूत्र है। इसका सूत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत बार पूछ लिया जाता है कि DAP का सूत्र क्या है, या फिर ये सूत्र देखिए आपको बहुत सारे उर्वरकों के नाम बता देगा कि ये किसका सूत्र है। जैसे सूत्र दे देगा और बोलेगा ये निम्न में से किसका सूत्र है, DAP का, अमोनियम सल्फेट का, या कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट का, या यूरिया का। तो इस प्रकार से भी कंफ्यूज कर सकता है। तो आपको ये सूत्र याद रखना है, N H four whole two H P O four, जो DAP का सूत्र है। इसके संगठन की बात करें तो diammonium phosphate का उर्वरक नियंत्रण अध्यादेश उन्नीस सौ सत्तावन के अनुसार विशिष्ट विवरण दिए गए हैं। ये उर्वरक नियंत्रण अध्यादेश के हैं जिनके आधार पर उर्वरक की छंटनी हुई थी कि कौन से उपयुक्त उर्वरक है और कौन से हानिकारक उर्वरक है, उसके आधार पर उर्वरकों को वर्गीकरण किया गया था। कब किया गया था? उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर। तो उनके अनुसार इसका DAP का जो संगठन है वो निम्न प्रकार से है। जैसे इसके अंदर नमी की मात्रा पाई जाती है एक प्रतिशत और इसमें फास्फोरस की मात्रा पाई जाती है छियालीस प्रतिशत और नाइट्रोजन की बात करें तो पाई जाती है अठारह प्रतिशत।
DAP के अंदर यही सबसे महत्वपूर्ण होता है कि इसमें नाइट्रोजन की मात्रा और फास्फोरस की मात्रा पूछी जाती है। नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन इसके अंदर होता है अठारह परसेंट, जबकि इसके अंदर फास्फोरस की बात करें तो फास्फोरस होता है इसमें छियालीस प्रतिशत। बात करें यूरिया के गुणों की तो यह उर्वरक दानेदार रूप में बाजार में मिलता है, दाने के रूप में पाई जाती है और यह उर्वरक जल में घुलनशील होता है, आसानी से घुल जाता है। इसमें नाइट्रोजन और फास्फोरस दोनों पाए जाते हैं। कितने कितने पाए जाते हैं, सबसे महत्वपूर्ण है कि नाइट्रोजन इसमें अठारह प्रतिशत पाई जाती है और फास्फोरस इसके अंदर छियालीस प्रतिशत पाया जाता है। इसमें DAP में नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा इंपॉर्टेंट है, तो दोनों ही याद कर रहे हैं। इसमें जो नाइट्रोजन होती है वो अमोनियम आयन के रूप में पाई जाती है, जबकि जो फास्फोरस होता है वो H P O four two minus के रूप में पाई जाती है। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं कि DAP में नाइट्रोजन किस रूप में पाई जाती है, नाइट नाइट्रेट के रूप में पाई जाती है या नाइट्राइट के रूप में या अमोनियम के रूप में, तो अमोनियम के रूप में पाई जाती है डीए में, DAP में नाइट्रोजन। और फास्फोरस किस रूप में पाई जाती है, H P O four two minus के रूप में पाई जाती है। तो फास्फोरस का भी कभी कभी पूछ लेता है। इसमें पोषक तत्व है उच्च मात्रा में होते हैं, इसलिए इसे उच्च विश्लेषण उर्वरक कहते हैं। इसमें उर्वरक की मात्रा ज़्यादा होने के कारण इसको क्या बोलते हैं, उच्च विश्लेषण उर्वरक। तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि उच्च विश्लेषण उर्वरक कौन सा है, DAP है। इसके भंडारण तथा यातायात का खर्च बहुत कम आता है, यानी ये सस्ता होता है और यह बहुत कम आर्द्रग्राही उर्वरक है। आर्द्रग्राही का मतलब यह वायुमंडल से नमी को कम सोखता है, जिससे यह खराब जल्दी से नहीं होता है। बात करें मृदा में अभिक्रिया की, तो मृदा में ये अभिक्रिया किस प्रकार से करता है, नम तथा शुष्क दोनों ही मृदा में उर्वरक लाभदायक है। चाहे सूखा एरिया हो चाहे नमी अधिक हो, दोनों ही क्षेत्र में ये DAP लाभदायक होता है। दानेदार होने के कारण मृदा में आसानी से प्रयोग किया जा सकता है और मृदा में डालने पर इसमें उपस्थित अमोनियम मृदा कणों पर अधिशोषित हो जाती है तथा H P O four two minus धीरे धीरे घुलकर पौधों को प्राप्त होता है। देखो यहाँ पर जैसे ही मृदा में DAP को डालते हैं तो अमोनियम क्या करता है, मृदा कणों पर चिपक जाती है और जो H P O four two minus ये फास्फोरस इसके रूप में होती है, ठीक है। तो ये धीरे धीरे घुलकर पौधों को प्राप्त होती है और मृदा में इस उर्वरक का प्रभाव अम्लीय होता है क्योंकि अमोनियम के नाइट्रीकरण से नवजात हाइड्रोजन बनती है। एक चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जिस उर्वरक में नाइट्रोजन अमोनियम के रूप में होती है वो हमेशा मृदा पर अम्लीय प्रभाव डालता है। अम्लीय प्रभाव क्यों डालता है कि जब अमोनियम से क्या बनती है, नाइट्राइट बनती है, तो नाइट्राइट के दौरान चार मुक्त रूप से हाइड्रोजन पाए जाते हैं और ये चार मुक्त हाइड्रोजन क्या करेंगे, ये मृदा को अम्लीय बनाने का काम करेंगे।
तो अब हम पढ़ते हैं फसलों पर प्रभाव के बारे में। तो फसलों पर प्रभाव की बात करें तो इस उर्वरक के प्रयोग से फसलों को नाइट्रोजन एवं फास्फोरस दोनों पोषक तत्व मिलते हैं, इसलिए किसान इसका सबसे अधिक उपयोग करता है। यानी यह एक ऐसा उर्वरक है DAP या diammonium phosphate, जिससे फसलों को नाइट्रोजन और फास्फोरस दोनों ही मिलती है, जिसके कारण किसान अत्यधिक इसका उपयोग करता है। नाइट्रोजन प्रारंभ में अमोनियम तथा नाइट्रीकरण के पश्चात नाइट्रेट रूप के रूप नाइट्रेट रूप में पौधों को प्राप्त होता है। यानी पहले किसके रूप में मिलता है? अमोनियम के रूप में। यदि अमोनियम के रूप में पौधे नहीं लेते हैं तो नाइट्रीकरण की क्रिया होती है दो बैक्टीरिया के माध्यम से। वो दो बैक्टीरिया कौन से होते हैं? नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोबैक्टर, जो मैंने पहले बता दिए हैं अभिक्रिया के दौरान। और उसके बाद नाइट्रेट के रूप में पौधे इसको ग्रहण करते हैं। Phosphorus H P O four two minus धीरे धीरे घुलकर पौधों को प्राप्त होता है। इसका उपयोग क्षारीय मृदा में किया जा सकता है। क्यों किया जा सकता है? क्योंकि क्षारीय मृदा में क्या होता है, इसका प्रयोग करने पर यह खुद अम्लीय प्रकृति का होता है, खुद अम्लीय प्रकृति का होता है। और क्षारीय मृदा में जब इसका प्रयोग करेंगे तो मृदा के उदासीन बनने की संभावना होती है, जो पौधों के लिए बहुत जरूरी है। इसका प्रयोग फसलों में बुआई से पूर्व करना चाहिए, खड़ी फसल में बिखेर कर प्रयोग नहीं करना चाहिए। यानी बुआई से पहले ही कर देना चाहिए, खड़ी फसल में नहीं करना चाहिए। इसका रीजन क्या है? क्योंकि यहाँ पे पहले दे रखा है कि जो H P O four two minus है ये धीरे धीरे घुलकर पौधों को प्राप्त होता है। तो यानी पौधों को जब मिलता है तो उसको बहुत समय लगता है। तो जब बुआई के समय ही हम इसको दे देते हैं तब घोलना थोड़ा थोड़ा इसको पौधों को मिलता रहता है। तो ये हमने यहाँ पे DAP पढ़ा है, डी ए पी की संपूर्ण जानकारी पढ़ी है, जिसके अंदर हमने पढ़ा है कि DAP को किस प्रकार से बनाया जाता है। फास्फोरिक अम्ल व अमोनियम के साथ क्रिया करके मोनो अमोनियम फास्फेट बनाया जाता है। इसके बाद इसकी अमोनीकरण की क्रिया और करवाकर इसमें DAP बनाया जाता है। इसमें हमने DAP का रासायनिक सूत्र पढ़ा है और संगठन के बारे में बात की, की है कि इसमें फास्फोरस की मात्रा छियालीस परसेंट और अठारह परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है। इसके बाद में हमने इसके गुणों के बारे में पढ़ा है कि ये दानेदार रूप में मिलता है, घुलनशील होता है और इसमें जो नाइट्रोजन है अमोनियम रूप में पाई जाती है और phosphorus H P O four two two minus के रूप में पाई जाती है। मृदा में अभिक्रिया पड़ी है कि इसमें उपस्थित अमोनियम जो आयन होता है वो मृदा कणों पर चिपक जाती है और H P O four two minus जो धीरे धीरे मृदा में घुलकर इसको मिलती है। फसलों पर प्रभाव के बारे में पढ़ा है कि इसमें नाइट्रोजन फास्फोरस दोनों होने के कारण किसान इसका अत्यधिक उपयोग करते हैं और नाइट्रोजन प्रारंभ में अमोनियम तथा बाद में नाइट्रेट के रूप में मिलती है और खड़ी फसल में इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, बुआई से पहले इसका प्रयोग कर लेना चाहिए।